औरत को खुश करना असंभव है। एक बार एक बड़े शहर में दूल्हों को बेचने वाला एक स्टोर खुला जहां कोई भी महिला जो अपने लिए दूल्हा तलाश रही हो वो कई पुरुषों में से एक को अपने पति के रूप में चुनने के लिए जा सकती थी। ये दूल्हा स्टोर छह मंजिलों से बना था और जैसे जैसे खरीदार एक एक मंजिल ऊपर में चढ़ता, दूल्हों की विशेषताओं में वृद्धि होती, यानी हर एक मंजिल के बढ़ने के पहले से बेहतर दूल्हे वहां मिलते। हालांकि इस शॉप की एक शर्त थी जिसे हर महिला को माननी अनिवार्य थी। शर्त के मुताबिक जब आप किसी भी मंजिल का दरवाज़ा खोलते हैं तो आप उस मंजिल से एक आदमी को चुन सकते हैं, लेकिन अगर आप एक मंजिल पर जाते हैं तो आप इमारत से बाहर निकलने के अलावा वापस नीचे नहीं जा सकते। तो एक महिला पति की तलाश में इस शॉप जाती है। पहली मंजिल पर दरवाजे पर लिखा है, मंजिल एक, इन लोगों के पास नौकरी है। वह महिला संकेत पढ़ती है और खुद से कहती है, ठीक है, यह मेरे पिछले प्रेमी से बेहतर है, लेकिन मुझे जानना है कि आगे क्या होगा। तो वह ऊपर जाती है। दूसरी मंजिल का बोर्ड पढ़ती है, मंजिल दो, इन पुरुषों के पास नौकरी है और बच्चों से प्यार करते हैं। महिला खुद से टिप्पणी करती है, यह बहुत अच्छा है, लेकिन मुझे जानना है कि आगे क्या हो रहा है। और ऊपर वह फिर से जाती है। तीसरी मंजिल पर लिखा होता है, मंजिल तीन, ये लोग नौकरी करते हैं, बच्चों से प्यार करते हैं और बेहद अच्छे दिखते हैं। हम बेहतर, वह कहती हैं, लेकिन मुझे जानना है कि ऊपर क्या है। वो चौथी मंजिल पर जाती है और बोर्ड पढ़ती है, मंजिल चार, ये लोग नौकरी करते हैं, बच्चों से प्यार करते हैं, बहुत अच्छे दिखते हैं और घर के काम में मदद करते हैं। बहुत खूब, महिला ने कहा, बहुत लुभावना, लेकिन और भी बहुत कुछ होना चाहिए। और फिर से वह एक और मंजिल चढ़ती है। पांचवी मंजिल का बोर्ड पढ़ती है, मंजिल पाँच, इन लोगों के पास नौकरी है, बच्चों से प्यार है, बहुत अच्छे दिखने वाले हैं, घर के काम में मदद करते हैं और काफ़ी रोमांटिक स्वभाव के हैं। महिला सोचती है, अरे वाह, क्या बात है, लेकिन जरा सोचिए, पांचवी मंजिल पर इतना सब है तो आगे मेरा क्या इंतजार कर रहा होगा। तो फिर वह छठी मंजिल तक जाती है। छठी मंजिल का बोर्ड पढ़ती है, मंजिल छः, आप इस मंजिल पर सात पैंसठ उनसठ हजार नौ सौ चौवालीसवें नंबर की ग्राहक हैं। इस मंजिल पर कोई पुरुष नहीं है। यह मंजिल केवल इस बात के प्रमाण के रूप में मौजूद है कि महिलाओं को खुश करना असंभव है। दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके बताना और वीडियो को लाइक, शेयर और ऐसी ही और मज़ेदार कहानियां सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।